नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BANKING CHRONICLE यूट्यूब चैनल पे। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे मिलते रहे।
मिलती रहे।
अब ये सोच रहे होंगे कि भाई सर कैसे गेस्ट भी आए हैं आज, तो दोस्तों गेस्ट इसलिए आए हैं क्योंकि होता ये है ना कि हर बार मैं स्ट्रेटेजी लेकर आता हूं आप लोगों के लिए पूरे एग्जाम की, तो आज मैंने सोचा कि एक्सपर्ट्स को भी बुला लिया जाए। इंग्लिश की स्ट्रेटेजी मैम बताएंगी, quant की स्ट्रेटेजी सर बताएंगे, reasoning की स्ट्रेटेजी मैं बताऊंगा। एस SBI PO और कौन सा, चालीस पैंतालीस दिन बचे हुए हैं मैक्सिमम।
किसकी, कौन से एग्जाम, कितने दिन बाकी हैं? तो नए वाले बच्चों को देना चाहिए, एक्सपीरियंस के लिए दे दो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एक्सपीरियंस के लिए।
हाँ, बट जो बिल्कुल नया है ना, जिसमें कल पता चला कि बैंक एग्जाम भी होते हैं कुछ, तो वो इस चीज़ को तैयार होके देना कि एक्सपीरियंस के लिए दे रहे हो और अभी थोड़ी जर्नी छः आठ महीने की होती है, तो खुद को जज मत करना पहले एग्जाम में।
क्यों? क्योंकि 45 दिनों में दोस्तों ऐसा नहीं होता कि 45 दिन में आप तैयारी करके सिलेक्शन ले लोगे, ये चीज भी मतलब होती है पर वो एक्सेप्शनल केसेस होते हैं। तो तैयारी किस तरीके से करनी है उसके बारे में थोड़ी सी यहाँ पर डिटेल आपको बताएंगे एक एक करके। तो पहले स्टार्ट करते हैं इंग्लिश से, क्योंकि इंग्लिश आता है तीस नंबर का, फिर quant, और लास्ट में मैं बताऊंगा आप लोगों को स्ट्रेटेजी। तो मैम आप स्टार्ट करिए, मैं हम थोड़ा साइड हो जाते हैं।
इंग्लिश से एक बार स्टार्ट कर लेते हैं।
आप
तो देखो बेटा, बेसिकली आपका जो इंग्लिश है वो प्रीलिम्स में आएगा, उसके बाद मेंस में भी आपका इंग्लिश आएगा, और मेंस में तो दो में आएगा, एक ऑब्जेक्टिव इंग्लिश आएगा और एक डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश आएगा। प्री और मेंस के एग्जाम में बहुत सारा डिफरेंस नहीं होता, लगभग एक सवा महीने का डिफरेंस होता है। तो बेसिकली आपको अभी से ही तैयारी जो अपनी करनी है वो किस तरीके से करनी है, वो प्री प्लस मेंस की तैयारी करनी है, जिससे कि आपका प्री भी निकले और आपका मेंस का एग्जामिनेशन भी निकले। सबसे पहले बात करते हैं ऑब्जेक्टिव इंग्लिश की, जो आपका प्री में आएगा और मेंस में भी आएगा। ऑब्जेक्टिव इंग्लिश के चार कंपोनेंट्स हैं आपके। बेसिकली पहला कंपोनेंट है आपका वोकैबुलरी, दूसरा कंपोनेंट है आपका ग्रामर, तीसरा कंपोनेंट है आपका रीडिंग एंड स्किमिंग, और फोर्थ कंपोनेंट है आपका प्रैक्टिस। वोकैबुलरी के लिए एक हैबिट बना लो आप कि आप रोज द हिंदू एडिटोरियल के दस वर्ड्स करो, रेगुलरली एक हैबिट होगी, हर वीक उसको रिवाइज करो। जब एग्जामिनेशन आने वाला हो उससे लास्ट थ्री मंथ्स की, जो उससे पहले के लास्ट थ्री मंथ्स है उसके कंप्लीट वोकैब को आप रिवाइज कर लो। मुश्किल से कितना टाइम देना है इस वोकैबुलरी को, five to ten minutes every day. बात करते हैं ग्रामर की, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है एग्जामिनेशन में, तो वन ट्वेंटी रूल्स ऑफ ग्रामर आपको मिल जाएंगे, आप यूट्यूब पे सर्च करोगे मेरे, उसको एकदम रट लो। मैक्सिमम एरर के क्वेश्चंस आपको वन ट्वेंटी रूल्स ऑफ ग्रामर से ही मिलते हैं। अगर वो सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स आपको आते हैं तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा एरर वाले क्वेश्चंस और आपके फुल मार्क्स आ जाएंगे उसमें बहुत ईजिली। बात करते हैं रीडिंग और स्किमिंग की। एक हैबिट बनाओ कि रोज़ मुझे द हिंदू एडिटोरियल से एक आर्टिकल रीड करना है, एक आर्टिकल स्किम करना है। बहुत सारे लोग बोलते हैं नॉवेल्स पढ़ लो इंग्लिश के लिए, लेकिन नॉवेल्स वाली लैंग्वेज आपके एग्जाम में नहीं आती है, इतनी ईजी लैंग्वेज नहीं आती, कोई स्टोरीज थोड़ी ना आती है एग्जामिनेशन में, तो उससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा। क्योंकि बहुत कम टाइम बचा हुआ है, द हिंदू एडिटोरियल की रीडिंग करना स्टार्ट करो।
नहीं हो रही है रीडिंग, नहीं समझ में आ रहा कैसे करना है, रोज़ सुबह सात बजे मेरा एडिटोरियल का सेशन होता है आप सभी के लिए, उसको एक हैबिट बना लो कि दिन की सुबह एडिटोरियल सेशन से ही होनी चाहिए। उसमें आपकी वोकैबुलरी भी हो जाएगी, ग्रामर के भी मैं कुछ कुछ कॉन्सेप्ट उसमें बताती हूँ रेगुलरली, रीडिंग और स्किमिंग भी हो जाएगी। तो इससे क्या होगा, आपका इंग्लिश का एक बेस डेवलप हो जाएगा बहुत अच्छा। उसके बाद आते हैं प्रैक्टिस के लिए। प्रैक्टिस परफेक्शन लेवल के क्वेश्चंस करो, ईजी क्वेश्चंस के पीछे भागोगे कुछ नहीं होगा। एग्जामिनेशन में SBI PO में कैसे क्वेश्चंस आते हैं, एक ही पैरा जंबल है, उसी के अंदर क्लोज टेस्ट का क्वेश्चन भी है, क्लोज टेस्ट भी ईडियम एंड फ्रेजेस वाला है, उसी के अंदर टोन का क्वेश्चन भी है। तो इस तरह के मिक्स्ड क्वेश्चंस करो जिससे कि एक ही बार में आपके तीन तीन चार चार पैटर्न्स रिवाइज होते हुए चले। तो परफेक्शन के कम से कम 300 से लेकर 400 के क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर लो। परफेक्शन बैच में हो, येस ऑफिसर प्रीमियम आप लोगों ने ले लिया है तो आपको परफेक्शन बैच मैं खुद करवाऊंगी रोज सुबह साढ़े आठ बजे। और अगर परफेक्शन बैच में नहीं हो, येस ऑफिसर प्रीमियम नहीं लिया हुआ है, तो हर वेंसडे आपको फ्री क्लास मिलती है परफेक्शन की, आप उसको भी अटेंड कर सकते हो। पुरानी वाली रिकॉर्डेड जो फ्री क्लासेस हो चुकी हैं चैनल पे उनको देख सकते हो। इतना कर लोगे मोर देन सफिशिएंट है इंग्लिश के लिए, इससे ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है ऑब्जेक्टिव इंग्लिश में। अगर मैं पूरा टाइम की बात करूँ तो डेढ़ घंटे का आपका परफेक्शन बैच होता है, उसके अलावा आपका लगभग 45 मिनट्स का आपका हिंदू होता है। ये दो हैबिट हर किसी की होनी चाहिए, ये दो आपकी ज़िंदगी की हैबिट्स हैं तो English will become very very easy for you. बात करते हैं डिस्क्रिप्टिव राइटिंग की। डिस्क्रिप्टिव राइटिंग में आपका एक लेटर आएगा, एक ऐसे आएगा। द हिंदू एडिटोरियल के सेशन के एंडिंग में मैं आप लोगों को रोज़ एक लेटर और रोज़ एक ऐसे देती हूँ, उसको रीड करना स्टार्ट करो, वहाँ से स्टार्टिंग करो। दूसरी चीज़, खुद से लिखना स्टार्ट करो। जो आपने एडिटोरियल में टॉपिक पढ़ा उसको खुद से लिखो। फिफ्टीन टू ट्वेंटी टॉपिक्स ऐसे होते हैं जिनके बहुत चांसेस होते हैं आने के, उसकी मैं आपको पूरी पूरी लिस्ट भी प्रोवाइड कर दूंगी Telegram Channel पे, उस लिस्ट को देखो और उन टॉपिक्स के बारे में ज़्यादा रीड करो। फॉर एग्जाम्पल अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आया, चैट जीपीटी आया, रोबोटिक्स आ रहा है, इन्वायरमेंट को लेके बहुत टॉपिक्स आते हैं। लेटर राइटिंग की बात करें, चॉइस आएगी आपके पास फॉर्मल लेटर या इनफॉर्मल लेटर। हमेशा फॉर्मल लेटर को सिलेक्ट करो क्योंकि उसमें मार्क्स ज़्यादा मिलते हैं। लेटर का फॉर्मेट आप लोगों को एकदम क्लियर होना चाहिए, क्या एग्जैक्ट फॉर्मेट है, क्योंकि मैक्सिमम मार्क्स फॉर्मेट के होते हैं लेटर राइटिंग में। तो इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट है, प्री में भी, मेंस में भी, और फिर इंटरव्यू में भी आपको हेल्प करता है SBI PO के स्पेशली। क्यों? क्योंकि आपकी ज्वाइनिंग कहीं भी हो सकती है, तो इंटरव्यू आपसे एक्सपेक्ट करता है कि आपको इंग्लिश बोलनी आनी चाहिए। अब आ जाते हैं हम quants की स्ट्रैटेजी पे।
पहली बार लगा रहा हूँ, रुक जाओ, मेरे वाला दूसरा माइक है ना।
हाँ जी, तो quant में जैसे कि आरआरबी में भी चिल्ला रहा था मैं, आईबीपीएस पीओ में भी चिल्ला रहा था कि थोड़ा डिफिकल्ट पढ़ लो, तुम पुराने पेपर देखते हो, मेमोरी बेस्ड पेपर किसी ने करा रखा है और उसके हिसाब से तैयारी शुरू कर देते हो। तो यार एक सिंपल सी बात समझो, अगर तुम डिफिकल्ट नहीं पढ़ के जाओगे तो तुम्हें एग्जामिनेशन में डिफिकल्ट लगेगा, ऑब्वियस सी बात है। और यार ये आईबीपीएस पीओ और एसबीआई पीओ ऐसे एग्जामिनेशन है जहां पे तुम पंद्रह बीस भी अटेम्प्ट करके आ रहे हो तो it's good number depending upon the level of the paper. जैसे कि आईबीपीएस पीओ की कई शिफ्ट्स ऐसी थी जिसमें पंद्रह अठारह गुड नंबर यार, तो परेशान मत हो। और दूसरा, कई कई में बच्चों को डीआई बहुत ज्यादा मुश्किल लगी। अरे यार फिर वही बात, मुश्किल क्या होता है किसी चीज से कंपैरिजन करना। तुमने जो पिछले तीन पेपर दिए हैं वो आसान ही आते होते हैं, और अब जो तुम कर रहे हो वो थोड़ा डिफिकल्ट है। आईबीपीएस पीओ भी डिफिकल्ट है, एसबीआई पीओ भी डिफिकल्ट है। और जो तुम्हें डीआई डिफिकल्ट लगी, मतलब तुम्हारी क्लियर यहाँ पे मुझे पता लग रहा है कि तुमने नहीं पढ़ा था मेंस का कोई भी कोर्स। अगर तुमने मेंस के कोर्सेज पढ़े होंगे तो तुम्हें वो डीआई डिफिकल्ट थोड़ी लगेगी। हाँ थोड़ा कैलकुलेटिव है, उसको छोड़ के बाकी कर लो, टाइम बचे तो उस डीआई पे आ जाओ। तो थोड़ा सा ना पहले इसको ठंडा करके, हमने ना सौ में से नब्बे नहीं मारने, हमने पचास पचपन करने हैं, साठ करने हैं, बट थोड़ा टिका के एक्यूरेसी के साथ करने हैं। तो अभी जो करंट तुम्हारा सिनेरियो है, पैंतालीस दिन है तुम्हारे पास। पैंतालीस दिनों के अंदर जो शुरू के लास्ट के तुम्हारे बीस दिन होंगे, बीस से पच्चीस दिन, ज्यादा स्पेसिफिक करूं तो सिर्फ और सिर्फ लास्ट के बीस दिन, ये तुम इसमें प्री ज्यादा पढ़ोगे और मेंस कम। पर मेंस जरूर पढ़ना पड़ेगा क्योंकि जिनका आईबीपीएस पीओ अच्छा हुआ है उनका आईबीपीएस पीओ मेंस आ रहा होगा तब तक, ठीक है। तो ये टाइम है बैलेंस बनाने का, पुरानी जो तैयारी कर चुके हो उसको थोड़ा और पुश करने का, ठीक है। अब इसमें प्री में ज्यादा क्या करना है, इसमें प्री में तीन चीजें तुमने करनी है। जो अभी तक पढ़ा हुआ उसको परफेक्टली रिवाइज करो, रिविजन करो, और जो आपको चेकलिस्ट मिल रही है उनको सॉल्व करो। चेकलिस्ट का लेवल बढ़ा देते हैं थोड़ा और, थोड़ा और लेवल बढ़ा देता हूं। और साथ ही इसके जो आपकी रिवीजन हो गई, आपकी पीडीएफ्स हो गई, जो आपने ओल्ड जो भी आपके नोट्स हैं, जो भी आपके सॉल्व्ड क्वेश्चंस हैं, उनको रीसॉल्व करो, ठीक है। प्री में ये काम करना है तुमने तीन, और इसके साथ एक और जरूरी काम जो तुमने करना है, मॉक टेस्ट एग्रेसिवली लगाओ, एग्रेसिवली, ठीक है, बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो मॉक टेस्ट एग्रेसिवली लगाओ, तो ये सारी चीजें तुम करोगे ना, ऑटोमेटिकली आपकी quant का टॉपिक बढ़िया होने लगेगा। अब तुम्हारे लिए थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चंस के सेशन में लेके आ रहा हूं, ठीक है, ताकि ऑल्दो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। अभी तुम अगर अगर तुम्हें विश्वास नहीं होता तुम जाके studified पे देखोगे ना आईबीपीएस पीओ एक्सपेक्टेड पेपर अभी जो कराया था, लगभग दो दो घंटे का पेपर है, तुम खोल के देखो, तुम्हें वही लगेगा कि जो आईबीपीएस पीओ प्री का पेपर जिसको तुम डिफिकल्ट डिफिकल्ट चिल्ला रहे हो, जो दे के आए हो, वैसे ही लेवल का पेपर है वो। पर तब तो नीचे कमेंट्स आ रहे थे, सर इतना डिफिकल्ट थोड़ी आएगा, मेंस वाला करा रहे हो, चलो जाओ आगे मजे। तो अभी के लिए डिफिकल्ट क्वेश्चंस के सेशन में करा दूंगा, सैंपल पेपर भी मैं आपके लिए लेके आऊंगा कई सारे, ठीक है। क्लासेस आपकी studified पे भी होंगी, आपकी क्लासेस Yes Officer पे भी होंगी, और कुछ और भी है खास खास अभी कुछ बताया, बहुत कुछ अभी बताना बाकी है, वहां पे भी क्लासेस होंगी। ये तो हुआ तुम्हारा प्री का। अभी क्या है, इसके साथ तुमको बहुत जरूरी चीज जो लेके चलनी है वो है आईबीपीएस पीओ मेंस।
अभी तुम प्री दे रहे हो, ठीक है, अभी तुम्हारा प्री चल रहा है, एक शिफ्ट हो, एक दिन की शिफ्ट हो चुकी होगी और अभी कुछ रह रही होंगी, तो आईबीपीएस पीओ मेंस को साथ पकड़ के चलो, इसलिए भी कि पेपर अच्छा, क्या पता तुम्हारा ठीक हो यार, तुम जो अटेम्प्ट करके आए हो उस पेपर के लेवल के हिसाब से ठीक हो, तुम्हारे आ जाए, हो जाए सिलेक्शन उसके अंदर। पर अगर नहीं हुआ तो तुम जिस एग्जामिनेशन के लिए तैयारी कर रहे हो जो एसबीआई है, तो तुम वहां उससे उम्मीद नहीं रख रहे हो कि उसने आईबीपीएस पीओ में अगर एक्सपेरिमेंट्स किए हैं तो एसबीआई में भी करेगा। एसबीआई तो एक्सपेरिमेंट्स का बाप है, वहीं से तो शुरू होते हैं सारे। तो अगर वहां पे भी डिफिकल्ट आ गए फिर तुम रोते आओगे, कहोगे सर मुझसे नहीं हो रहा। तो प्री तो चलेगा ही, डिफिकल्ट वाला प्री भी चलेगा, साथ साथ मेंस लेके चलोगे ना तो पेपर का मुक्का नहीं लगेगा आके मुंह पे कि भाई बहुत डिफिकल्ट आया। तो तुम वहां पे इसको ठंडा रख के बड़े शांति से पेपर को अटेम्प्ट कर पाओगे और बेस्ट उसमें से आउटपुट निकाल पाओगे। जो 35 आपके क्वेश्चन, जो 35 नंबर का आपका पूरा पेपर आएगा, अगर वहां पे एक बच्चा जो देख के पेपर को डिप्रेस होके 14, 13, 12 अटेम्प्ट करके आ रहा है और वहीं उसी में तुम थोड़ा सा कूल रह के दिमाग को ठंडा रख के 20 भी निकाल देते हो ना, तो वो एक अचीवमेंट है और वही तुम्हें सिलेक्शन की तरफ लेके जाएगी। अब कहने को तो you normally बात करें 35 में से 20 करके आए तो ये कोई अचीवमेंट वाली फीलिंग तो नहीं आ रही, बट अब तुमने आईबीपीएस पीओ प्री देख करके देख लिया। हमेशा यही चिल्ला चिल्ला कैसे सिर पे बालों पे हाथ फेर फेर के भेजा है कि बच्चे पेपर के हिसाब से कट ऑफ डिसाइड होती है, ना कि लास्ट ईयर के हिसाब से। तो ध्यान रखना अब आगे वाले पेपर में। अभी के लिए तुम ये करो जो तुम्हें बताया गया, क्लासेस आपकी सुबह 9 बजे होएंगी, 9 बजे studified पे होगी, वो क्लास आप करते रहो। इनकेस आपकी कोई क्लासेस तीनों एजुकेटर्स की क्लैश होती है, किसी भी एक एजुकेटर की लाइव और दूसरे की रिकॉर्डेड देख लो, ठीक है। तो ये क्वेरीज नहीं आनी चाहिए। दिन में होते 24 घंटे, जिसमें से मेजोरिटी 12 घंटे बच्चे पढ़ाई करते हैं और 12 घंटों में हमारे विचित्र विचित्र चैनल्स पे क्लास होंगी, तो ऐसा तो पॉसिबल है नहीं कि सबकी अलग अलग समय पे हो। कोशिश पूरी करेंगे हम, बट अगर कोई क्लैश होती है तो एक की लाइव और दूसरे की रिकॉर्डेड देख लो यार, सिंपल सा गेम है। और येस ऑफिसर पे भी क्लासेस स्टार्ट होंगी और उसका भी तुम्हें डिटेल हम दे देंगे। बाकी अभी पता है ये ज्यादा बातें, ज्यादा डिटेल्ड स्ट्रेटेजी का समय है नहीं है, ये समय है ज्यादा से ज्यादा अच्छी क्वालिटी के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने का, और जो होंगी, ठीक है। आगे ये कलम किसको देनी चाहिए, कौन, एक ही तो बच गए आप ही, हाँ जिनका चैनल है वही वही। आइए सर, सो रहे थे क्या?
नहीं नहीं, तो नहीं रहे थे, इंतजार कर रहे थे अपनी बारी का कि कब कमान हमें सौंपी जाए और आगे हम स्ट्रेटेजी बताएं अपने reasoning की।
<laughs> चलिए सर।
मैथ्स और इंग्लिश की तो स्ट्रेटेजी आप लोगों ने सुन लिया, अब reasoning की स्ट्रेटेजी भी सुन लीजिए अच्छे से। SBI PO की तैयारी जो भी कर रहे हैं इस साल के लिए या फिर अगले साल की भी अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों हम बात करेंगे कि कैसे आप 30 प्लस मार्क्स ला सकते हैं। 30 प्लस में क्यों बोल रहा हूं दोस्तों, क्योंकि अभी तक हमने पेपर कौन कौन से दिए, आरआरबी पीओ, आरआरबी क्लर्क, ये वो फलाना ढिमका। लेकिन अब जो पेपर आने वाला है वो आने वाला है एसबीआई का। आईबीपीएस में भी आपने लेवल देख लिया होगा कि थोड़ा सा लेवल जो है वो ऊपर का आया है, तो डेफिनेटली इसमें भी थोड़ा सा लेवल तो ऊपर रहेगा ही रहेगा, ठीक है। इसलिए 30 प्लस लेकर हम चल रहे हैं। अगर आप काफी अच्छे हैं पढ़ाई में तो मिनिमम 30 प्लस आप नंबर ले सकते हैं, अगर थोड़े से वीक है तो 25 प्लस तो ले ही सकते हैं, ज्यादा वीक है तो 20 तक तो एटलीस्ट ले सकते हैं। तो कोशिश हमको 30 प्लस की करनी है।
ठीक है, एक दो नंबर ऊपर नीचे हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता। अब इस 30 प्लस नंबर को करने के लिए हमको क्या करना है, तो दोस्तों हमको यहां पर क्या करना है, कम से कम 10 नंबर के आपके मिसलेनियस क्वेश्चन 10 प्लस, ठीक है, साथ में आप कर सकते हो पूरे के पूरे चार पजल, तो आपका हो जाएगा ये थर्टी प्लस हो जाएगा भाई। दस नंबर अगर आप दस ग्यारह नंबर तक ले लेते हो मिसलेनियस क्वेश्चन में, और बीस, क्योंकि देखिए पहले मैं ये बता देता हूं, कुछ नए बच्चे भी होंगे, तो अगर आप पेपर देने फर्स्ट टाइम जा रहे हैं तो पजल और सिटिंग अरेंजमेंट कितने नंबर का आता है, वो आता है ट्वेंटी मार्क्स का, ठीक है, ट्वेंटी मार्क्स का आता है आपका पजल और सिटिंग अरेंजमेंट। बाकी के जो पंद्रह नंबर होते हैं वो होते हैं मिसलेनियस क्वेश्चन के। तो अब आपको करना क्या है दोस्तों, फोकस करना है इस चीज पर सबसे ज्यादा, क्योंकि मिसलेनियस आपका हो जाएगा, मिसलेनियस में ज्यादा दिन नहीं लगेंगे। सिर्फ सिलोजिज्म ऐसा टॉपिक है जिसमें आपको ज्यादा दिन लगेगा प्रैक्टिस वगैरह करने में। बाकी के टॉपिक ऐसे, इसमें से अगर आप पांच हटा दो ना तो दस नंबर करने में आपको सिर्फ चार दिन लगेंगे, पांच दिन लगेंगे, सिर्फ चार से पांच दिन लगेंगे। जो मेरा बेसिक कोर्स है, अगर आपने कोर्स नहीं लिया तो उसके बारे में डिटेल बताऊंगा मैं आप लोगों को, आप उस बेसिक कोर्स से भी कर सकते हो, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी फिर, ठीक है। तो ये चीज हो गई ट्वेंटी मार्क्स और फिफ्टीन मार्क्स मैंने बता दिया। अब यहां पर हम, मैं आपको पंद्रह में से दस प्लस ही क्यों बोल रहा था, क्योंकि इसमें कुछ क्वेश्चन होते हैं जो स्किप करने वाले होते हैं, जैसे कि मीनिंगफुल वाला। अगर मीनिंगफुल वाला आता है तो क्या होता है, कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनके मीनिंग हमको पता नहीं होते, तो हमको लगता है पता नहीं ये वर्ड है भी कि नहीं है। तो इस टाइप के कुछ अगर आपको वर्ड्स दिखते हैं तो आपको उसको छोड़ देना है, उस क्वेश्चन को बिल्कुल नहीं बनाना है, रिस्क नहीं लेना है। हाँ, अगर आपको इंग्लिश आपकी अच्छी है, आपके जो वर्ड्स हैं आपको पता है कि हाँ ये ये वर्ड्स होते हैं, आपको अच्छे से याद है, तो ही आप उसको करिए, रिस्क मत लेना, उसमें गलती हो ही जाती है। कई बार ऐसा होता है कि एक आध वर्ड हमसे छूट ही जाता है, बना नहीं पाते, क्योंकि मैचिंग भी करनी होती है ना, पूरे तो कॉम्बिनेशन बना नहीं सकते भाई। अगर चौबीस कॉम्बिनेशन बन रहे तो पूरे चौबीस कॉम्बिनेशन बना के तो देखोगे नहीं कि कौन कौन से वर्ड आपके बन रहे हैं या नहीं बन रहे, तो इसलिए उसको स्किप करना बेटर रहता है। एक नंबर का है ना। अब इसके अलावा जो बाकी चौदह नंबर है, हो सकता है सिलोजिज्म में कुछ ना बने आपसे एक आध क्वेश्चन या गलत हो जाए, या हो सकता है इनइक्वालिटी में एक आध क्वेश्चन ना बने। वैसे तो इनइक्वालिटी इजी होती है तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट थोड़े से नए पैटर्न की भी इनइक्वालिटी पूछी जा सकती है, जो कि मैं करवाऊंगा अपनी आने वाली क्लासेस में। लेकिन ये जो पजल है दोस्तों, पजल तो फिक्स है ना कि पजल किस टाइप की आएगी, तो मिनिमम तीन तो आपको बनाना ही है, तीन पजल कैसे भी हो जाए। इसलिए मैं ज्यादा से ज्यादा क्लासेस लेता हूं पजल एंड सिटिंग अरेंजमेंट की, ताकि आपको दिक्कत ना हो इस चीज की, ठीक है। तो बस उन क्लासेस को आपको रेगुलर करते रहना है और पजल एंड सिटिंग अरेंजमेंट पे ज्यादा फोकस बना के चलोगे तो बहुत ही आसानी से हो जाएगा। इसके अलावा जो दो तीन टॉपिक है उनके नाम मैं यहां पर लिख देता हूं। एक हो गया इनइक्वालिटी, ठीक है, इसके अलावा हो गया सिलोजिज्म, इसके अलावा हो गया आपका ब्लड रिलेशन, डायरेक्शन डिस्टेंस, और एक बच गया को, कोडिंग डिकोडिंग। बस ये टॉपिक में से ही आपको मिसलेनियस क्वेश्चन मिलेंगे दस नंबर के अप्रॉक्स, और बाकी जो आते हैं वो छोटे छोटे एक एक दो दो नंबर के आते हैं, एक एक नंबर के आते हैं, दो के नहीं। तो इतनी चीजों पे आपको फोकस करना है दोस्तों। अब जो नए बच्चे हैं, अगर वो आप तैयारी कर रहे हैं SBI PO की अगले साल के लिए या इस साल के लिए, तो अगर आप कंप्लीट कोर्स लेना चाहते हैं तो उस कोर्स के बारे में मैं डिटेल आप लोगों को बता देता हूं, उस डिटेल को आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक है।
तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको सबसे पहले जाना है गूगल, गूगल पर, ठीक है। गूगल पर जाने के बाद आपको क्या करना है, यहां पर आपको सर्च करना है यस ऑफिसर, ठीक है। यस ऑफिसर आपको सर्च करना है, तो Y E S yes officer dot com, इस पर आप चले जाइए। ये वो जगह है जहां पर आप लोगों को हमारे पेड कोर्सेस मिल जाएंगे। पेड कोर्सेस मतलब कंप्लीट बैचेस आपको मिल जाएंगे। इसमें कंप्लीट बैचेस सारे सब्जेक्ट के, मैथ्स, reasoning, इंग्लिश, जीके, सब कुछ आपको यहां पर मिल जाएगा। आपको कहीं इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब यहां पर दोस्तों आपको करना क्या है, सब्सक्रिप्शन जो है वो आप किस तरीके से ले सकते हो तो वो मैं आपको बता देता हूं। यहां आपको क्या करना है, यस ऑफिसर प्रीमियम, पहले तो आप इसमें साइन अप वगैरह कर लीजिएगा। यस ऑफिसर प्रीमियम पे आप क्लिक कर लीजिए। अगर दोस्तों आप एक नए स्टूडेंट है जो सब्सक्रिप्शन पहली बार ले रहे हैं तो अर्ली बर्ड ऑफर चल रहा है, क्योंकि ये लॉन्च अभी कल ही हुआ था, ठीक है। तो आप इस सब्सक्रिप्शन का फायदा ले सकते हैं पच्चीस सौ रुपए में मात्र। मेरी क्लासेस, आशीष सर की क्लासेस, निमिषा मैम की क्लासेस, सभी की क्लासेस आपको मिल जाएंगी पच्चीस सौ रुपए में पूरे एक साल के लिए, ठीक है, पूरे एक साल के लिए। और अगर आप ऑलरेडी आपने प्लस का सब्सक्रिप्शन लिया हुआ था और आपका सब्सक्रिप्शन एक महीने से ज्यादा का बचा हुआ है तो आप ये वाला लीजिएगा टू नाइनटी नाइन का, क्योंकि ये वेरीफाई होगा, ऑटोमेटिक आपका सब्सक्रिप्शन एक तारीख के बाद बंद हो जाएगा अगर आपके पास वैलिड प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं होगा तो, ठीक है। तो इसीलिए ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो ऑलरेडी प्लस प्लस पे ले चुके थे, पांच छह हजार रुपए वहां पर दे चुके थे, या फिर इंडिविजुअल कोर्सेज ले चुके थे, या तो मेरा इंडिविजुअल कोर्स आपने लिया होगा पंद्रह सौ या दो हजार चौबीस सौ में, तो आपके लिए भी ये चीज है दोस्तों कि तीन सौ रुपए में आपको, तीन सौ भी नहीं, इसमें आप, आपको एक कोड मिल जाएगा, पांच परसेंट का उसमें डिस्काउंट चल रहा है, तो लगभग टू एटी फोर के आसपास ही आपको पड़ेगा। टू एटी फोर में आपको पूरे एक साल के लिए पूरा सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। तो इसको दोस्तों समय रहते ले लीजिएगा, क्योंकि एंड मोमेंट पे, एंड मोमेंट जब ये ऑफर खत्म होने वाला होगा तो मुझे पता है बहुत सारे स्टूडेंट्स विजिट करेंगे वेबसाइट पे, जिससे कि वेबसाइट स्लो हो सकती है उस टाइम पे। जैसे कि एग्जाम का जब हम फॉर्म भरते हैं तो लास्ट डे में पेमेंट नहीं हो पाता, सेम वही इशू आ सकता है दोस्तों, इसलिए बी प्रिपेयर्ड एक दिन पहले। ये कब तक रहेगा मैं बता देता हूं, तो ये छब्बीस तारीख तक रहेगा, छब्बीस तारीख रात बारह बजे तक ये वैलिड है। इसके बाद क्या प्राइस हो जाएंगे, तो इसके बाद ये प्राइसेस बढ़ के पांच हजार के आसपास हो जाएंगे, ठीक है। चलिए तो बस खत्म करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब अगर आप लोगों ने नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और all the best, you can and you will, अगर आप चाहो तो।